नमस्ते फ्रेंड आप सब कैसे हैं आई हो कि आप लोग अच्छे होंगे मैं भी अच्छी हूँ आज मैं आलू की कचवडी बनाऊंगी और उसकी रेस्पी आप सब को बताऊंगी चलिए सुरू करते हूँ देखिए मैं थोड़ा सा अदरक ली हूँ और लासन चार क लिए मेरा बड़ा बड़ा बहुत लासन इसलिए चारे कली ली हूँ और एक हरिय मीर्च ली और इसको मैं दर दर पीस उरगी ये मैं दो उबला हुआ आलू ली हूँ मेडियम साइज के अब इसको मैं 20 से काड दूँगे इसे ये जो अधरक लासन मिर्चा पीसी हूँ मैं इसी में इसको डाल के इसको भी पीसूँगी देखिए यालू भी पीस गया है मेरा अब मैं इसको किनारे रख देती हूँ और सारी तयारी कर लेती हूँ अपना देखिए जो पीस के रखे हैं मैं उसमें छोटा चमच जीरा पाउडर है भूना हुआ डाल रही हूँ थोड़ा से मैं चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ और नम पत्ता भी डाल रही हूँ इसी मैं गूथ हूँगी मैं इसमें एक चमच रिफाइंड डाल रही हूँ उसके बाद मैं इसको गूथ हूँगी देखिए आटा बहुत गीला भी नहीं करना है बहुत टाइट भी नहीं करना है देखिए इसे करके इसको गूथना है इसको मैं 10 10-15 मिनट के लिए रख दूगी उसके बाद बनाऊंगे 10-15 मिनट ओ गया आब मैं इसको बनाने जा रही हूं अब इसको मैं लोई काटूँगी इतना बड़ा बना ना हूँ इतना बड़ा बना रही अब मैं अब इसको नगाई हूँ अब यह ईब एना गडोर आपाधा भी लगा सकते सुखा आप देखिए मैं बेल ली यूंअब मैं इसको बना रही हूँ इदर अधर मेरा मेल कड़ाई भी गरम हो गया मैं इसमी रिफाइंट, फौरश सब्सक्रोल म अब में इसको पलत ठेखे दोनों तरव से हो गया है मैं निकाल दे रही हूं आप यह संगे अत्ट शारा बना लूंगे देखे मेरे लुके कर कचवडि बनके एकदम तयार हो गया है आपी बनाईए और खाय्य और मुझे बताईए कि कैसा बना है अगर मेरी लुके करें अच्छी लगी उर तो ब करे से यार करे सस्क्राइब करें और कमेंट करना ना भूले मिलती हुमें अगले वीडियो में धन्यवाद